Hello friends, welcome back to my channel technical show time. Friends, Chinese company Huawei ने चाइना में अपनी कल दो स्मार्ट टीवी सीरीज लॉन्च की हैं। तो इस वीडियो में जानेंगे Huawei की इन टीवी की सारी डिटेल्स। यहाँ पर मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि ये सीरीज सिर्फ चाइना में ही लॉन्च की गई हैं, इंडिया में लॉन्च नहीं की गई हैं और इंडिया में लॉन्च करने का फिलहाल कंपनी का कोई प्लान भी नहीं है। तो अगर आप चाहें तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो वीडियो को कंटिन्यू देख सकते हैं। मेरा सजेशन रहेगा कि वीडियो को आप एंड तक देखिए, क्योंकि किसी भी चीज़ के बारे में जानने में कोई भी नुकसान कभी भी नहीं होता है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो Huawei ने अपनी यहाँ पर दो स्मार्ट टीवी सीरीज लॉन्च की हैं, Huawei smart screen S series और Huawei smart screen S Pro series. Smart screen S series के यहाँ पर तीन वेरिएंट लॉन्च किए गए हैं, पचपन इंच, पैंसठ इंच और पचहत्तर इंच। वहीं smart screen S Pro series के दो वेरिएंट लॉन्च किए गए हैं, पैंसठ इंच और पचहत्तर इंच। Huawei की इन दोनों ही स्मार्ट सीरीज के सभी वेरिएंट में फोर के वी ए पैनल लगाया गया है। Display resolution ratio thirty eight forty into twenty one sixty P दिया गया है। Direct L E D backlight technology दी गई है। यहाँ पर स्मार्ट स्क्रीन S series का जो पचपन इंच का वेरिएंट है, इसमें तीन सौ निट्स की ब्राइटनेस दी गई है, five thousand is to one static contrast ratio दिया गया है और साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। बाकी दोनों ही सीरीज के जो पैंसठ इंच और पचहत्तर इंच के वेरिएंट है, इसमें एक सौ बीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है और तीन सौ पचास निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। तो यहाँ पर पचपन इंच के वेरिएंट में साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, बाकी सभी वेरिएंट में एक सौ बीस हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। लेकिन यहाँ पर Huawei ने यह भी बताया है कि यहाँ पर जो smart screen S Pro series है, फिलहाल इसके दो वेरिएंट आते हैं, पैंसठ इंच और पचहत्तर इंच, लेकिन मार्च दो हज़ार इक्कीस में इसका पचपन इंच का वेरिएंट भी लॉन्च किया जाएगा एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में। तो यहाँ पर जो स्मार्ट स्क्रीन S series का पचपन इंच का वेरिएंट है, जिसमें साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया जा रहा है, तो इसमें भी उस टाइम पे एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दे दिया जाएगा। मतलब मार्च दो हज़ार इक्कीस में दोनों ही टीवी सीरीज के तीन तीन वेरिएंट आ जाएंगे, पचपन इंच, पैंसठ इंच और पचहत्तर इंच, और सभी में एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिल जाएगा। इन दोनों ही स्मार्ट सीरीज के सभी वेरिएंट में डुअल आई प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। सभी वेरिएंट यहाँ पर T U V red line low blue light certification और नो फ्लिकर सर्टिफिकेशन के साथ में आते हैं, जो आंखों के लिए काफी अच्छी बात है। Huawei की जो smart screen S Pro series है, जिसका पैंसठ इंच और पचहत्तर इंच का वेरिएंट आता है, तो इसमें एक full H D popup detachable camera भी इसके साथ में मिलता है, जो कि वीडियो कॉलिंग को सपोर्ट करता है। तो इसमें ये काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर फार फील्ड टेक्नोलॉजी का सपोर्ट भी दिया गया है। छह माइक्रोफोन इन टीवी में लगाए गए हैं, आप दूर बैठकर ही आप इन टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं। इनका जो रिमोट कंट्रोल है वो भी वॉइस इनेबल्ड फीचर के साथ में आता है। आप रिमोट के थ्रू भी इस टीवी को ऑपरेट कर सकते हैं और बिना रिमोट के भी इन टीवी को दूर बैठकर ही कंट्रोल कर सकते हैं। इन टीवी के हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के बारे में बात करें तो यहाँ पर होंगहू चिपसेट लगाया गया है, जो कि Huawei का अपना ही चिपसेट है।
Quad core processor setup के साथ में ये टीवी आते हैं। Two core C A seventy three और two core C A fifty three quad core processor setup in T V में मिल जाता है। Mali G fifty one M P four G P U लगाया गया है, थ्री जी बी की रैम दी गई है और थर्टी टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर हार्मनी ओ एस देखने को मिल जाता है। इन टीवी के साउंड आउटपुट के बारे में बात करें तो यहाँ पर टेन टेन what के चार स्पीकर यूनिट लगाए गए हैं, तो टोटल साउंड आउटपुट यहाँ पर फोर्टी वाट का मिल जाता है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस के बारे में बात करें तो H D M I two point zero version यहाँ पे दिया गया है, U S B three point zero दिया गया है, ए वी पोर्ट दिया गया है, R J forty five LAN port दिया गया है और यहाँ पर आपको digital audio S P D I F port भी इन टीवी में मिल जाता है। इन टीवी की सारी जो प्राइस डिटेल है वो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये चाइना मार्केट के हिसाब से ये प्राइस दिए गए हैं, उसको अगर कन्वर्ट करते हैं इंडियन रुपीस में तो इतना प्राइस हो जाता है। हालांकि इंडिया में इन्हें लॉन्च नहीं किया जाएगा तो इसके बारे में कोई सोचने की ज़रूरत ही हमें नहीं है। यहाँ पर स्मार्ट स्क्रीन एस सीरीज और smart screen S pro series में बेसिकली क्या डिफरेंस है वो यहाँ पर क्लियरली पता नहीं लग पाता है, क्योंकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ यही पता लगती है कि जो smart screen S pro series है उसमें एक फुल एच डी कैमरा मिलता है और जो स्मार्ट स्क्रीन एस सीरीज़ है उसमें फुल एच डी कैमरा नहीं मिलता है। बाकी और भी कोई डिफरेंस ज़्यादा खास इसमें होगा नहीं, सेम टू सेम होने ही वाले हैं। लेकिन प्राइस के डिफरेंस को अगर हम देखें तो प्राइस का डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हो जाता है। तो I think एक कैमरा के लिए इतना प्राइस का डिफरेंस नहीं होगा, और भी चीज़ों का डिफरेंस इनमें देखा जा सकता है। तो आगे कभी वो चीज़ें अगर निकल कर आई तो उसका भी वीडियो बना के डिटेल में मैं फिर से अपडेट आप लोगों को कर दूंगा। यहाँ पर ये वीडियो मैंने बनाया है सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए, बाकी इसका और कोई पर्पज़ नहीं है, क्योंकि इंडिया में तो ये टीवी लॉन्च नहीं होंगे। तो कहीं पर भी कोई भी चीज़ अगर लॉन्च होती है तो उसके बारे में हमें नॉलेज मिलनी चाहिए, उसकी इन्फॉर्मेशन हमारे पास में होनी चाहिए, पता लगना चाहिए कि दूसरी जगह पर क्या हो रहा है, क्या क्या चीज़ें वहाँ पर मिल रही हैं, क्या फीचर आ रहे हैं, क्या अपडेट आ रहे हैं, क्या टेक्नोलॉजी आ रही है। तो I think किसी भी चीज़ के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन लेने में कभी भी बुराई वाली बात नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आपने फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं फ्रेंड किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।